सो वेलकम बैक. तो देखिए इस वाली वीडियो में यहाँ पे हम देखेंगे जो आपका JKBOSE CLASS 12TH है, स्पेशली फिजिक्स के रिगार्डिंग। देखिए गेस पेपर काफ़ी बच्चे मांग रहे थे, तो गेस पेपर के बारे में आपको बता दूं मैं, ऑलरेडी जो आपका ट्वेल्थ पोर्शन है या फिर आपका इलेवेंथ हो गया, सो आपका जो सिलेबस है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो चुका है। यानी कि जो आपका सिलेबस है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा टॉपिक्स को डिलीट किया गया है। इवन केमिस्ट्री में चैप्टर्स को ही डिलीट किया गया है एंड फिजिक्स में भी हमारा लास्ट चैप्टर जो है टेंथ चैप्टर वो डिलीट किया गया है, कम्युनिकेशन सिस्टम। एंड हमारे टोटल बचते हैं नाइन चैप्टर्स एंड हर एक चैप्टर में कोई ना कोई टॉपिक डिलीट किया गया है। अब देखिए अगर मैं ट्वेल्थ की बात करूँ, ट्वेल्थ स्पेशली अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं तो आपका आ, काम गेस से नहीं चलेगा। बट फिर भी मैंने यहाँ पे क्या कोशिश की है, लास्ट ट्वेल्व ईयर्स में जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर्स आए हैं उनमें से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन या फिर पेपर का पैटर्न क्या रहता है वो यहाँ पे आपको मैं समझाऊंगा एंड साथ ही में नया वेटेज हमारा क्या रहने वाला है। अगर हम चैप्टर नंबर वन की बात करें, चैप्टर नंबर वन जो हमारा है ये कितने मार्क्स कैरी कर रहा है, ये नाइन मार्क्स कैरी कर रहा है एज़ पर न्यू सिलेबस, यानी कि जो हमारा नया सिलेबस आया है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में या फिर ट्वेंटी फोर के लिए कह लो जो, या फिर आगे का रहेगा, क्लियर। सो जो हमारा नया सिलेबस आया है जो जिसमें मेंशन किया गया है कि ये टॉपिक्स डिलीट हुए हैं। देखिए टॉपिक कोई भी ऐड नहीं हुआ है, खाली डिलीट हुए हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी होगी कि प्रीवियस ईयर पेपर के अकॉर्डिंग कैसे पेपर्स आते थे। अब पेपर पैटर्न की अगर मैं बात करूँ, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सीबीएसई पेपर पैटर्न आएगा, नहीं भाई सीबीएसई नहीं आएगा, क्योंकि सीबीएसई का लेवल अलग ही होता है। एंड अगर सीबीएसई का लेवल आएगा ना, सो ओनली टेन परसेंट बच्चे ही पास होंगे। आखिर में आप देखते हो कि physics almost fifty percent, physics and math की मैं अगर बात करूँ, फिफ्टी परसेंट बच्चों का बैक होता है, क्लियर। इस पर ध्यान रखिएगा, फिजिक्स जो होता है ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट बच्चों का बैक आता है बाद में। बट अगर सीबीएसई पैटर्न आए ना, so only ten percent will be able to qualify, खाली टेन परसेंट बच्चे ही मार्क्स ला, ला पाएंगे qualifying marks. But CBSE pattern आपसे नहीं पूछा जाएगा, उनका अलग सा पैटर्न आ रहा है। सीबीएसई में ऑलमोस्ट लास्ट फिफ्टीन ईयर्स से एक ही पैटर्न चल रहा है, बट हमारा जो पैटर्न है अगर आप देखोगे लास्ट थ्री ईयर्स से, स्पेशली टू थाउजेंड ट्वेंटी, फिर twenty one, twenty two and twenty three, specially twenty one, twenty two and twenty three, ये जो तीन साल है ना, जो आपका पेपर पैटर्न आ रहा है इन तीनों सा, इन तीन सालों से वैसा ही पेपर पैटर्न कुछ रहने वाला है, उससे ज़्यादा टफ नहीं आएगा। बल्कि अब अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो दो मार्क के क्वेश्चन होते हैं, तीन मार्क के क्वेश्चन होते हैं, इवन लॉन्ग क्वेश्चन में भी कुछ आपको पार्ट वाइज दिया जाता है, अच्छे से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए previous year last ten to twelve years के अकॉर्डिंग जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हमारे, इनको मैंने यहाँ पे आपको लाया है, इन्हीं को आप कर सकते हैं। एंड इसी अकॉर्डिंग फॉर एग्जांपल आपने कूलम्स लॉ पढ़ा है। सो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा स्टेट कूलम्स लॉ। सो आपको वहाँ पे अच्छे से थ्योरी लिखनी होगी, डेरिवेशन को अच्छे से लिखना होगा जैसे मैंने आपको समझाया है। एंड जितने भी हमारे हमारे रिमेनिंग चैप्टर्स हैं मैं ट्राई करूँगा उनको जल्दी कराने की। अच्छा, देन ये बोल रहा है कि express it in vector form. अच्छा, साथ ही में बोल रहा है कि what is the importance of expressing it in the vector form. साथ ही में बोल रहा है define one unit of charge या डिफाइन वन कूलम। सो ऐसे क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे सुपरपोजिशन प्रिंसिपल क्या होता है। Then derive expression for force on charge Q due to discrete position of n charges in terms of their position vector. So आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे साथ में स्क्रीनशॉट्स ले सकते हो। क्लियर, क्योंकि बाद में बच्चे आते हैं सर पीडीएफ पीडीएफ दो, क्योंकि अगर आप खुद से ये भी काम नहीं कर सकते, स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते, तो आपके पढ़ने का बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं है। एंड क्लियरली बता दूं कि मेरे पास भी इतना टाइम नहीं होता है कि पीडीएफ बनाऊं फिर सेंड करूं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है इसमें। आप इतना काम तो खुद से कर सकते हो। नेक्स्ट, अगर आपको अच्छे से पढ़ाई करनी है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है या फिर कुछ और बनना है, तो फिर तो अच्छे से पढ़ाई करनी होगी। क्लियर। देन इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है, डाइपोल मोमेंट क्या होता है। अच्छा, calculate electric field on axial line, equatorial line, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंड ये जो क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, these are long answer type question जो आपसे पूछे जाते हैं। फिर टॉर्क क्या होती है, क्लियर, इलेक्ट्रिक डाइपोल में। अच्छा देखिए गासेस लॉ, गासेस लॉ के बारे में आपसे एप्लीकेशन। अच्छा, इनफाइनाइट लॉन्ग वायर के लिए, प्लेन शीट के लिए, थिन स्फेरिकल शेल के लिए, two infinite plane sheets. And recently इस पर एक अच्छा क्वेश्चन दिया गया था जहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो सकते थे, सो, सभी को मैंने कराया हुआ है। देन इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, इसकी derivation. Then electric potential energy क्या होती है, इसकी डेरिवेशन। डाइपोल मोमेंट क्या होता है, इसकी डेरिवेशन। कैपेसिटेंस हमारी क्या होती है, इसकी डेरिवेशन। देखिए अब energy stored in a capacitor, जो आपका नया सिलेबस है वहाँ पे लिखा गया है कि ओनली न्यूमेरिकल पोर्शन, किसमें, जो हमारी एनर्जी की इक्वेशन आती है U is equal to one half of C V square, इसमें आपको मेंशन किया गया है कि आपसे डेरिवेशन हम नहीं पूछेंगे, आपसे हम न्यूमेरिकल या फिर फाइनल एक्सप्रेशन पूछेंगे। बट मैं आपको बता दूं, क्योंकि अभी कुछ भी पता नहीं है कि पेपर कैसा आएगा, मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप डेरिवेशन को भी करना। जो एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर है इसकी डेरिवेशन को इन्होंने नहीं रखा है, बट फिर भी आप इसको करना, मे बी क्वेश्चन में वो पूछे। देन पैरेलल प्लेट कैपेसिटर क्या होता है, देन अगेन ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। एंड ये topic Van de Graaff generator, principle, construction and working पूछी जाती थी, अब इसको डिलीट किया गया है, इसको आप छोड़ेंगे। ऐसे ये क्वेश्चन पूछा जाता था। यहाँ पे मैंने सभी लास्ट टेन ट्वेल्व ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स लाए हैं एंड साथ ही में मैं आपको बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन आपको छोड़ने हैं अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर्स लिए हैं। एंड अगर आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स चाहिए लास्ट टेन ईयर्स के, आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, seven double zero six eight one six one two eight, WhatsApp करना। एंड वहाँ पे मैं आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दूंगा जहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स मिलेंगे। क्लियर। देन शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन जो हमारे पहले चैप्टर में पूछे जाते हैं, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज क्या होता है, properties of electric field, relation between electric field and potential, then equipotential surface, and साथ ही में न्यूमेरिकल। एंड न्यूमेरिकल ऑलरेडी मैंने लास्ट टेन ईयर्स के आपको कराए हैं, प्लेलिस्ट में आप जाइएगा वहाँ पे आपको न्यूमेरिकल्स भी मिलेंगे। ये हो गया पहला चैप्टर। नाउ नेक्स्ट चैप्टर की अगर मैं बात करूँ करंट इलेक्ट्रिसिटी, इसमें कितने मार्क्स पूछे जाते हैं? इसमें आपसे सेवन मार्क्स पूछे जाएंगे एज पर न्यू सिलेबस, नए सिलेबस के अकॉर्डिंग आपसे सेवन मार्क्स पूछे जाएंगे। क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जाते हैं? इलेक्ट्रिक करंट को डिफाइन करो, unit and direction, relation between drift velocity and electric current, Ohm's law क्या होता है, देन रेजिस्टेंस क्या होती है, क्लियर। इस पे न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं, रेजिस्टिविटी सब न्यूमेरिकल्स मैंने दिखाए हैं। Then difference between resistance and resistivity, colour coding, again ये डिलीटेड टॉपिक है, अदरवाइज इस पे भी न्यूमेरिकल्स पूछे जाते थे, ये एक डिलीटेड टॉपिक है यहाँ पे, क्लियर। अच्छा, resistance in series and parallel numerical पूछे जा सकते हैं। Potentiometer, potentiometer again a deleted topic, इसका कंस्ट्रक्शन प्रिंसिपल सेंसिटिविटी पूछी जाती थी, अगेन ये क्या है हमारा डिलीटेड टॉपिक, क्लियर। सो इसको भी आप नहीं करेंगे। देन अच्छा, ये क्वेश्चन इसमें इसकी application, so again deleted topic. अच्छा, ईएमएफ आप सेल किन चीज़ों पे डिपेंड करता है, सो इसका आप थोड़ा ध्यान रखेंगे कि जो ईएमएफ है, ईएमएफ इस पे आप थोड़ा ध्यान रखेंगे। अच्छा, टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस, इनके बारे में इन दो को आप देखोगे। अदरवाइज जो पोटेंशियोमीटर है एंड इसकी जो एप्लीकेशन है ये ऑलरेडी डिलीटेड है एंड कलर कोडिंग भी डिलीटेड है, क्लियर। नाउ नेक्स्ट, अच्छा, purpose of connecting cells in series and parallel, series and parallel again जो ये सेल्स हैं इसका भी टॉपिक क्या किया गया है, डिलीट हुआ है। देन इलेक्ट्रिक पावर ये आपको देखना है, then application of heating effect ये आपको देखना है, किरचॉफ्स लॉ आपको देखना है। अच्छा, देन व्हीटस्टोन ब्रिज ये आपको देखना है एंड साथ ही में मीटर ब्रिज इसमें डिलीट हुआ है। सो ये सब क्वेश्चन देखेंगे, बाकी जिनको मैं यहाँ पे रब कर रहा हूँ इनको आप नहीं देखेंगे क्योंकि ये है डिलीटेड टॉपिक्स आपके, क्लियर। एंड ऐसे ही प्रीवियस टेन टू ट्वेल्व ईयर्स को मैंने यहाँ पे पिक किया है सारे क्वेश्चन, क्लियर, जो भी आए हैं। Next magnetic effect of current या फिर मैग्नेटिज्म की अगर मैं बात करूँ, बायोट सावर्ट लॉ इसकी एप्लीकेशन, एम्पियर्स लॉ इसकी एप्लीकेशन, साइक्लोट्रॉन हमारा डिलीट हुआ है, ये बिल्कुल भी आप नहीं करेंगे। अदरवाइज ये पाँच मार्क का क्वेश्चन पूछा जाता था, अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर्स देखोगे वहाँ पे आपको साइक्लोट्रॉन का क्वेश्चन मिलेगा, अब आप नहीं करोगे ये। देन फोर्स रिसेंटली हमने देखा इसको, clear, force due to parallel conductors, then principal construction moving coil galvanometer का, ये चीज़ें ऑलरेडी हमने देखी। अच्छा, मैग्नेटिक डाइपोल क्या होता है, expression for torque, diamagnetic, paramagnetic, ferromagnetic substance ये क्या होती हैं, इन सबको पूछा जाता है। सो आप अगेन यहाँ पे स्क्रीनशॉट्स ले सकते हो। अच्छा, शॉर्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें इस चैप्टर से, देखिए ये क्वेश्चन भी ऑलरेडी सिलेबस में है, ये भी आपसे पूछा जाएगा। Force on a charged particle in magnetic field, effect of velocity, path of charged particle, importance of radial field, sensitivity of galvanometer, conversion galvanometer का, एमीटर को क्यों कनेक्ट करते हैं सीरीज में, वोल्ट मीटर को क्यों पैरेलल में। अच्छा, अर्थ्स मैग्नेटिज्म को डिलीट किया गया है बट स्टिल इसके बारे में कुछ चीज़ें हमें देखनी होगी। अच्छा, डिक्लिनेशन, डिप, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, इनको हम थोड़ा बहुत कवर करेंगे अदरवाइज क्योंकि इसने वहाँ पे स्पेसिफिकली मेंशन नहीं किया है, सो थोड़ा बहुत कनेक्शन इनका बनता है, ज़्यादा हम नहीं देखेंगे, क्लियर। ऑन To be on safer side थोड़ी चीज़ें हम इसमें कवर करेंगे। Next E M I and A C, Lenz's law already इसमें है। अच्छा, अगर मैं मैग्नेटिज्म की बात करूं, नंबर ऑफ मार्क्स, वेटेज, ये तो मैं यहाँ पे आपको बता दूं। अगेन इसमें कितने मार्क्स आपसे पूछे जाएंगे, नाइन मार्क्स आपसे पूछे जाएंगे। अच्छा, E M I and A C, again इसमें भी आपसे कितने मार्क्स पूछे जाएंगे, नाइन मार्क्स। लेंज़ लॉ क्या होता है, देन कंजर्वेशन के अकॉर्डिंग कैसा है ये, देन सेल्फ इंडक्शन क्या होती है, अच्छा then expression for self induction, R M S value क्या होता है हमारा, इम्पीडेंस क्या होती है हमारी, अच्छा ट्रू पावर, अगेन पावर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ट्रांसफार्मर, एसी जनरेटर हमारा, अच्छा state and explain Faraday's laws, अच्छा eddy current, eddy current again यहाँ से डिलीटेड टॉपिक है, क्लियर, ईडी करंट को डिलीट किया गया है, क्लियर। अच्छा factors on which self and coefficient of mutual inductance depends, अच्छा R M S value and average value के बीच, देन इनके बीच रिलेशन, अच्छा resonance, L C R circuit, resonance, reactance, impedance, L C oscillation again deleted topic, इसको आप नहीं देखेंगे, इसको भी तीन मार्क का क्वेश्चन पूछा जाता था, क्लियर। सो एंड फाइनली आप न्यूमेरिकल्स यहाँ पे लगाएंगे कि इनके ऊपर, inductive reactance and capacitive reactance पे, क्लियर। एंड मेनली आपको यहाँ पे एल सी आर सर्किट्स को करना होगा। नेक्स्ट चैप्टर नंबर फाइव, अगर मैं चैप्टर नंबर फाइव की बात करूं, इसमें कितने मार्क्स आपसे पूछे जाएंगे, तीन मार्क्स आपसे पूछे जाएंगे, या तो क्वेश्चन दो मार्क का पूछा जाएगा एंड साथ ही में एक ऑब्जेक्टिव, या तो डायरेक्ट तीन मार्क का ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। डिस्प्लेसमेंट करंट क्या होती है, its properties, its equation, velocity of electromagnetic wave, properties and और characteristics of electromagnetic waves, then electromagnetic spectrum. काफ़ी छोटा चैप्टर है। आगे बात करें ऑप्टिक्स की, ऑप्टिक्स में आपसे कितने मार्क्स पूछे जाएंगे, फोर्टीन मार्क्स पूछे जाएंगे। एंड किस टाइप से लास्ट ट्वेल्व ईयर्स में क्वेश्चन आए हैं, मिरर फार्मूला, ये लॉन्ग क्वेश्चन हैं, क्लियर। अच्छा मिरर फार्मूला, इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होती है, its application, lens makers formula क्या होती है, अच्छा लेंस फार्मूला क्या होती है, रिफ्रैक्शन थ्रू ए प्रिज्म की हम बात करें, क्लियर। देन यहाँ पे इस पे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इन सबको आप देखोगे एंड इनको हम कवर भी करेंगे। Dispersion of light through a prism, clear. अच्छा इसको आप देखेंगे, कंपाउंड माइक्रोस्कोप क्या होता है, एस्ट्रोनॉमिकल माइक्रोस्कोप क्या होता है, इनका resolving power, then Huygens principle, coherent source क्या होते हैं, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, क्लियर। अच्छा conditions for central maxima and secondary maxima. अच्छा यंगर्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, यहाँ पे इन्होंने कुछ बोला है ओनली एक्सप्रेशन वगैरह, but to be on safer side हम डेरिवेशंस भी देखेंगे, क्लियर, आपको देखनी होगी। देन मिरर फार्मूला पे numerical, lens formula, power of lens, combination of lens पे न्यूमेरिकल, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होती है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट, इसको डिलीट किया गया है, जो स्कैटरिंग वाला पोर्शन है, रामन इफेक्ट या फिर ब्लू कलर ऑफ स्काई क्यों होता है, ये सब डिलीटेड टॉपिक हैं। अच्छा वेव फ्रंट क्या होता है, पोलराइजेशन क्या होती है, law of Malus, Brewster's law, polaroids क्या होते हैं, देन इमेज फॉर्मेशन पे numerical and Young's double slit के ऊपर न्यूमेरिकल्स पूछे जाएंगे, क्लियर।
चैप्टर नंबर सेवन की अगर मैं बात करूं, पिछली बार इसके कितने मार्क्स होते थे? चार, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अच्छा, अब भी इसके कितने मार्क्स हैं? चार ही मार्क्स हैं। सो इसमें कुछ भी ऑलमोस्ट डिलीटेड टॉपिक्स कुछ भी नहीं है। सो इसको आप देखेंगे वर्क फंक्शन क्या होती है, फोटो इलेक्ट्रिक इमेजन आपसे पूछा जाता है, इस पर एम सी क्यूज। अच्छा, factors affecting photo electric current. अच्छा, ग्राफ्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, threshold frequency and threshold wavelength क्या होती है। अच्छा, state laws of photo electric effect, numericals यहाँ पे पूछे जाते हैं, threshold frequency and maximum kinetic energy पे, Einstein equation of photo electric effect, clear. Then dual nature क्या होता है, de Broglie hypothesis very important, de Broglie wavelength इसके ऊपर डेरिवेशन एंड यहाँ पे न्यूमेरिकल्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अच्छा, numericals again, differentiate between light and matter wave, electromagnetic wave and matter wave, ऐसे क्वेश्चन आपसे बनेंगे, क्लियर। सो ऐसे आप अपने बोर्ड की तैयारी करोगे, इसी टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट एटॉमिक स्ट्रक्चर, अगर हम एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात करें, पहले इससे छः मार्क्स पूछे जाते हैं, अब इसका वेटेज बढ़ा के कितना किया गया है, एट मार्क्स, क्लियर। अब इससे एट मार्क्स पूछे जाएंगे, क्लियर। अच्छा, अब पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें डिलीट क्या हुआ, इसमें रेडियो एक्टिविटी जो होती है हमारी वो डिलीट की गई है। अच्छा, बोर्स मॉडल आपसे पूछा जाता है कि बोर्स मॉडल क्या होता है, इसके पॉस्टुलेट यहाँ पे ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रेडियस की डेरिवेशन करो, एनर्जी के लिए डेरिवेशन करो। अच्छा, draw energy level diagram for spectral series of hydrogen atom, numericals पूछे जाते हैं, kinetic energy, potential energy, total energy पे। अच्छा, आइसोटोप क्या होता है, isobar, iso electronic species, atomic mass unit क्या होता है हमारे पास, then nuclear size, binding energy क्या होती है, बाइंडिंग एनर्जी करूँ, रेडियो एक्टिविटी को डिलीट किया गया है, रेडियो एक्टिविटी जो टॉपिक है इसको डिलीट किया गया है, alpha beta and gamma particle या फिर alpha beta and gamma activity यहाँ पे इसको डिलीट किया गया है। अच्छा, state decay law of radioactivity and derive an equation, again ये भी क्या है, deleted topic. State half life of radioactivity substance, again इसको भी क्या किया गया है, डिलीट किया गया है। Alpha beta and gamma decay again delete किया गया है, न्यूक्लियर फ्यूजन एंड फिशन को रखा गया है, क्लियर। सो ऐसे आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्लियर। सो अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये क्वेश्चन मिल रहे हैं आप इनको नहीं करेंगे। नेक्स्ट अगर मैं लास्ट चैप्टर की बात करूं, क्योंकि चैप्टर टेन डिलीटेड है, अगर मैं नेक्स्ट चैप्टर की बात करूं इसमें सेवन ही मार्क्स आपसे पूछे जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे distinguish between conductor and semiconductor, अच्छा formation of energy band, forbidden energy क्या होती है, extrinsic semiconductor, intrinsic semiconductor, properties of semiconductor, PN junction क्या होता है, फॉरवर्ड एंड रिवर्स बायासिंग। अच्छा, then Zener breakdown, Zener breakdown को डिलीट किया गया है। Then यहाँ पे जीनर डायोड अगेन इसको क्या किया गया है, जीनर डायोड को यहाँ पे डिलीटेड टॉपिक है। अगेन रेक्टिफिकेशन आप देखेंगे यहाँ पे, then rectification efficiency क्या होती है, फोटो डायोड एलईडी इनको डिलीट किया गया है, बट मे बी आपको थोड़ा बहुत जाना होगा। अगेन ट्रांजिस्टर का टॉपिक टोटली डिलीटेड है। देखिए ट्रांजिस्टर पे आपको ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे, ये क्या है, again deleted topic. Action of transistor आपसे पूछा जाता है, ट्रांजिस्टर है switch amplifier and oscillator, again ये क्या है, डिलीटेड टॉपिक्स हमारे। अच्छा, देन गेट्स की अगर मैं बात करूँ, लॉजिक गेट्स, ये अगेन डिलीटेड टॉपिक है। OR and not NAND NOR, logic symbol, Boolean expression, truth table, अब ये आपके नीट में मेंशन किया गया है। देखिए थोड़ी डिफरेंस है नीट एंड बोर्ड के सिलेबस में। नीट में ये आपको मेंशन किया गया है, बट बोर्ड वालों ने क्या किया है, बोर्ड वालों ने इसको डिलीट किया है, लॉजिक गेट्स को भी। क्लियर। अच्छा, then switching and circuit diagram again deleted topic. So जो भी मैंने यहाँ पे आपको क्वेश्चंस दिखाए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स जब आप लोगे वहाँ से इन क्वेश्चंस को नहीं करना, जो भी आपके बाकी क्वेश्चंस बनेंगे इन्हीं को आप लगाएंगे। एंड ऐसे आपके बोर्ड में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एंड गेस वर्क बाकी कुछ नहीं होता है, गेस वेस कुछ नहीं होता है। आपको सिलेबस में अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं, सिलेबस में आपको एक एक टॉपिक को अच्छे से पढ़ना होगा, आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस पढ़ना होगा, तब जाके आपके नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट मार्क्स बनेंगे अगर आपको फोर फिफ्टी प्लस लाने हैं। क्लियर। सो इन टॉपिक्स को आपको करना ही करना होगा। Clear. So thank you all.